नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपके अपनी ही प्रिये चैनल प्राचीन जांकारी में इन चीजों में खुद माता लक्ष्मी जी का वास माना गया है इसलिए वेत प्राणों में कहा गया है कि इन वस्तूओं को हमें माता लक्षमी जी के बराबर का समान देना चाहिए इन वस्तूओं के हमें पूजा भी करनी चाहिए और इन से जुड़े हुए शास्तिरी नियमों का भी पालन करना चाहिए देखे दोस्तो माता लक्ष्मी जी धन और एश्वर्रे की दिवी हैं हमारे वेत पुणाँ में साफ सफ लिखा हुआ है अगर माता लक्ष्मी जी किसी भी व्यक्ति को आशिरवात दे दे इसलिए दोस्तो हमारे शास्तरों के अनुसार एक परिवार में सदैव माता लक्ष्मी जी को प्रसन करने के लिए प्रेतन करते रहना चाहिए और अपने घर में हर व्यक्ति को वह चीज़े जरूर रखने चाहिए तीसरा कमल का जो फूल हो गया उसको घर में रखना वेद पुराणों के हिसाब से बहुत ज़्यादा शुब होता है इसी प्रकार से अगर आपके पूजा घर में श्रीयंत्र रखा हुआ है तो मान के चलिए आपके घर की बरकत भी होगी आपके घर की उन्नत्ती भी होगी और माता लक्षमी जी की किरपा सदैव आपके घर पर बनी रहेगी ये कुछ ऐसी चीज़े हैं जो माता लक्षमी जी को अत्यन तिप्री हैं और यहाँ सब चीज़े अगर आपके घर पर हैं तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी का आशिरवात आपको जरूर मिलेगा और आज के इस वीडियो में हम आपको माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिये चीज जालू के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तो जालू एक दिव विवस्तू है जिसके अंदर माता लक्ष्मी जी विराजमान होती हैं इसलिए जालू का घर में एक महत्पूर्ण स्थान होता है वैसे तो जालू की जो कचड़ा होता है वो जालू से साफ कियाता है लेकिन बहुत कम लोग ये बाद जानते हैं कि जालू का इस्तमाल करके आप अपने जीवन में एक चमतकारी और साकरात्मक बदलाव ला सकते हैं माना गया है हमारे वेत पूराणों में अगर जालू का सही प्रकार से प्रियोग एक घर में किया जाए तो एक घर की आर्थिक स्तिती बहुत अच्छी हो सकती है एक घर को माता लक्ष्म जी का अशिरवाद मिल सकता है और आज के इस वीडियों में हम आपको जालू के उन शास्तिरी नियमों के बारे में बताने जा रहे हैं माता लक्ष्म जी का आपको वो आशिरवाद मिलेगा जिसके बाद आपको अपने जीवन में धन, दौलत, सुक, समरिद्धी, एश्वरर के प्राप्ति होगी इसलिए इस वीडियो को लाश्ट तक अंत तक बिना भगाय देखेगा और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्म जी की किरपा सदैव आप और आपके परिवार पर बनी रहे माता लक्ष्म जी के अशिरवाद से आप अपने जीवन में बहुती उन्नति करें, बहुती आगे जाएं दोस्तो पुरी सची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजे और कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दीजे माता लक्ष्म जी की जै देखें दोस्तो बहुत ध्यान से तुनेगा, आप किसी भी प्राचिन गंत को उठा करके देख लें, उसमें यही साफ साफ लिखा हुआ है कि जाडू बहुती पवित्रे अंत्र है इसलिए जाडू का प्रियोग करते वक्त एक मनुष्य को उनके शास्त्रियों नियमों का पालन अवश्य ही करना चाहिए घर में जाडू को कहा रखना चाहिए, जाडू लगाने का सही सामय कब होता है, जाडू को किस दिन खरीद करके लाना चाहिए, ये एक व्यक्ति को जरूर पता होना चाहिए और एक व्यक्ति अगर इन नियमों का पालन नहीं करता है तो उस व्यक्ति से माता लक्ष्मी जी रोष्ट हो जाती है और ये सारी जानकारी आज के हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं और एक बात ध्यान से सुनिएगा आपके घर की जो पुरानी जाड़ू होती है उसका सीधा संबंद आपकी आर्थिक सिथी से होता है इसलिए वेद पुराणों में प्राचिन गंतों में बताया गया है कि पुरानी जाड़ू को ले करके एक ऐसे उपाय हैं जिन उपायों को अगर आप करना शुरू कर दें तो आपके जीवन में ना केवल धान आना शुरू जाएगा बलकि धान आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे और उन उपायों के बारे में अभी हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे दूसरी बात इस बात को हमेशा ध्यान रखेगा कि जाडू को घर में हमेशा छुपा करके रखना चाहिए इस बात का ध्यान देखेगा कि कभी भी कोई भी बहारी व्यक्ति आपके घर की जाडू को ना देखने पाए देखिए होता क्या है कि आप अपके पास जब भी रुपए पैसा सोना चांदी होता है उसको आप बहुत छुपा करके रखते हैं ताकि दूसरे व्यक्ति की नजर उस पर ना लग जाए और आपके घर को नजर ना लग जाए जिसके बाद आपके घर में हो सकता पैसा ही आना आने के रास्ते बंद होते हुए चले आते हैं तीसरी बात यह है कि जाडू को इस्तमाल करने से पहले हमेशा जाडू को प्रणाम कल दीजेगा दोस्तों बिना अनुमती के कभी जाडू को नहीं उठाना चाहिए व्यत प्रणा में लिखा हुआ है कि अगर एक व्यक्ति जा जाडू को घर में किस दिशा में रखना चाहिए तो दोस्तों सबसे उत्तम दिशा जो है जाडू रखने के लिए वो होती ही पश्चिम दिशा हमारे वेद पुनालों के अनुसार अगर एक घर में पश्चिम दिशा में जाडू रखी जाती है तो इससे घर की बरकत भी होत दोस्तो बहुत लोग गलती क्या कर बैठते हैं, वो अपने घर की जाडू को खड़ा करके रखते हैं, कभी भी आप ऐसी गलती मत कीजेगा, कभी भी जाडू को खड़ा करके मत रखिएगा, हमेशा जाडू को सोला करके रखना चाहिए, वास्तु शास्त्र के अनुसार, घर म आप लोगों के मन में बार बार सबाल आ रहा होगा कि जाडू को किस दिन खरीद करके लाना चीए तो वेत पुराणों का नुसार एक जाडू को हमेशा शनिवार के दिन खरीद करके लाना चीए अगर शनिवार के दिन घर में जाडू खरीद करके लाई जाए तो इससे घर मे हमेशा बरकत होती है घर में उन्नती होती है और कई देवी देवताओं का अशिरवाद एक घर पर बना रहता है तो इस बात का अपनों ध्यान रखिएगा कभी भी जालू खरित करके लाईएगा वो शनिवार के दिन लाईएगा अचा दोस्तो बहुत से लोग गलती क्या कर बैटते हैं वो अपने घर की जालू से छिपकली को मारते हैं कौकरोज को मारते हैं कीडे मकौडे को मारते हैं दोस्तो वेट पुराणों में इसकी सक्त मनाई है कभी भी अपने घर की जालू से कीडे, मकोडे, छिपकली, इनको मत मारियेगा, ना इन से भगाइएगा हमारे वेत पुरानों में साफ़ साफ कहा गया, कि अगर एक व्यक्ति जाड़ू का इस्तमाल करते हुए, किसी भी कीडे, मकोडे को मारता है तो माता लक्ष्मी जी इससे रुष्ट हो जाती है तो कभी भी ये गलती मत कीजेगा और शायद ये बात आप लोगों को ना पता हो इसलिए आज आपको हम ये सारी बाते बता रहे हैं इसलिए दोस्तो अभी तक चैनल को अपने नहीं सब्सक्राइब किया है चैनल को सब्सक्राइब करने और वीडियो लाइक करना मत पूलिएगा दोस्तों बहुत से लोगों को ये बात नहीं पता है कि जाड़ू लगाने का सही समय कब होता है तो आपकी जानकरी के लिए बता दें वास्तो शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है जाड़ू लगाने का सही समय सुर्योदे के वक्त का होता है जब सूरज की पहली किरण आपके घर पर आती है उस वक्त आप अगर घर की जालू लगाएं तो इससे आपके घर पर साकारत्म कुर्जा का वास हो जाता है वेट पुराणा में कहा गया है कि अगर सुर्य की पहली किरन के दिन, पहली किरन के समय आप लोग अपने घर की ज़ाडू लगाएंगे तो इससे आपके घर पर सूर्य देव जी के साथ माता लक्षम जी की किरपा बनी रहेगी इससे आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नती भी होगी, और मान के जलिए आपके घर पर हमेशा सा कारात्मा कुर्जा का वास रहेगा रिगवेट के अनुसार, सुर्यास के बाद अगर आप लोग घर की जाड़ू लगाते हैं, तो ये बहुत बड़ा पाप होता है, कभी भी सुर्यास के बाद घर की जाड़ू नहीं लगाने चाहिए, इससे घर पर नाकर अत्मा कुर्जा का वास हो जाता है दोस्तो एक बात के ध्यान रखिएगा, कभी भी अपनी जाड़ू जो घर की है, वो किसी भी व्यक्ति को उधार मत दीजेगा, कोई व्यक्ति आपसे कितनी भी विंति कर ले, कभी भी अपने घर की जाड़ू किसी भी दूसरे व्यक्ति को लगाने का लिए मत दीजेगा, व मान के चली कभी भी आपके घर पर धन नहीं आएगा, मातालक्षिमिजजज़ आपके घर पर कभी भी वास्करने नहीं आएगी. अगर आप प्रतेक शुक्रवार को सुबह के वक्त ये उपाय करेंगे तो आपके घर पर साकारात्मा कुर्जा का वास सदय बना रहेगा और मातालक्षमिजी गई भी आशिरवाद आपके घर पर बना रहेगा दोस्तो ये वो नियाना जाड़ो को ले करके जो आपका जानना बहुत ही जाता जरूरी था इसलिए अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो लाइक करना मत भूलेगा